खाने के बेहद लाले पड़े हो, लेकिन Pakistan कभी साजिश रचना नहीं भूलेगा। भारत ने जब से जम्मू कश्मीर से Article 370 और 35 ए को हटाया है, तब से पाकिस्तानियों की सुलगी पड़ी है। बता दें, Pakistan चिल्लाता रह गया और भारत ने एक झटके में Pakistan की नाक के नीचे से जम्मू कश्मीर से dhara 370 को बहाल कर दिया। हालांकि इस दौरान बौखलाया Pakistan फूक फूक कर कदम रख रहा था और जंग न करने की नसीहत तक दे रहा था, लेकिन पीठ पीछे Pakistan की सुलगी पड़ी थी। अभी तो इनके जेब में इतने पैसे भी नहीं आए कि उन्होंने फिर से भारत को आंख दिखाना शुरू कर दिया। कश्मीर को अपना बनाने का सपना लिए Pakistan एक बार फिर भारत को धमकी दे रहा है और आने वाले दिनों में कुछ ऐसी साजिश रचने के फिराक में है जिससे भारत की छवि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खराब होगी। अब आप भी सोच रहे होंगे कि आखिर ये भिखारी Pakistan ऐसा क्या चाल चलने वाला है, तो आपकी इस जिज्ञासा को शांत करेंगे। एंड तक वीडियो में बने रहिएगा और अपने यार दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा। देश में आजादी के वक्त से ही जम्मू कश्मीर का मसला गरमाया हुआ था और इस पर कोई भी सरकार एक्शन नहीं ले पा रही थी, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री narendra modi और गृह मंत्री अमित शाह ने एक झटके में पाकिस्तानियों को उनकी औकात दिखा दी और एक ऐसा ऐतिहासिक फैसला लिया जिसने कई देशों के तोते उड़ा दिए। भारत ने ऐतिहासिक फैसला लेते हुए साल 2019 में Article 370 और 35 ए को बहाल कर दिया, जिसके बाद Pakistan में हड़कंप मच गया। चारों तरफ चर्चाएं होने लगी कि भारत ने आखिर कैसे रातों रात इतना बड़ा फैसला ले लिया। हालांकि भारत ने जब जम्मू कश्मीर से Article 370 और 35 ए को बहाल किया, तब राज्य में 890 केंद्रीय कानूनों को भी लागू किया। हालांकि भारत के इस फैसले से बौखलाए Pakistan ने इस मुद्दे को कई बार ग्लोबल मंच पर उछालने की कोशिश की। इतना ही नहीं, भिखारी Pakistan ने भारत को युद्ध तक की धमकी दे डाली, लेकिन भारत तो भारत है, भारत के आगे Pakistan की दाल नहीं गली। जिसके बाद पाकिस्तानी imran khan ने इस मसले को यूएन तक ले जाने की कोशिश की, लेकिन भारत ने वहां भी इस मामले को आंतरिक बताते हुए Pakistan को मुंह की चखा दी। जिसके बाद Pakistan ने अपने मंत्रियों का सहारा लिया और वहां के मंत्रियों ने भारत के खिलाफ आग उगलना शुरू कर दिया और लोगों में भ्रम फैलाना शुरू कर दिया। पाकिस्तानी विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने तो ये तक कह दिया था कि Article 370 हटाकर भारत ने बहुत बड़ा खतरनाक खेल खेला है, इससे समूचे इलाके पर घातक असर होगा। कश्मीरियों को पहले से ज्यादा कैद कर दिया गया है। उन्होंने आगे कहा कि सभी मुसलमान मिलकर कश्मीरियों की सलामती की दुआ करें। Pakistan पूरी तरह से कश्मीर के लोगों के साथ है, लेकिन यहाँ भी आतंकवादी यूनिवर्सिटी की एक दुकान नहीं चली।
Pakistan अब एक बार फिर जम्मू कश्मीर से Article 370 हटाने पर भारत की दुनिया भर में छवि खराब करने की तैयारी कर रहा है। Pakistan के विदेश मंत्रालय ने इस पर एक टूल किट जारी किया है। इसमें अलग अलग देशों में अपने दूतावास और हाई कमीशन को 5 August को भारत के खिलाफ प्रदर्शन करने के निर्देश दिए हैं। आर्थिक संकट झेल रहा Pakistan ने Article 370 हटाने के चार साल पूरे होने से पहले ही अपना प्रोपगेंडा फैलाना एक बार फिर शुरू कर दिया है। इसी महीने में Pakistan ने तुर्की में अपने दूतावास में कश्मीर पर एक सेमिनार किया था, जिसे इसने जम्मू कश्मीर विवाद समाधान की खोज नाम दिया था। बता दें, जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा खत्म करने के बाद भारत और Pakistan के रिश्तों में बेहद करवाहट आ गई है। Pakistan के तत्कालीन प्रधानमंत्री imran khan ने कहा था कि जब तक जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 बहाल नहीं किया जाएगा, तब तक भारत से कोई बातचीत नहीं होगी। हालाँकि समय समय पर ये Pakistan अपनी जरूरत के अकॉर्डिंग अपना रंग बदलता रहता है। अब Pakistan ने इस तरह से अपने तेवर दिखाए तो भारत भला कैसे पलटवार नहीं करे। भारत ने भी कहा कि जब तक आतंकवादियों पर कार्रवाई नहीं की जाती, तब तक बातचीत का सवाल ही नहीं उठता। तब से चार साल बाद 5 August के दिन Pakistan देश भर में भारत के खिलाफ धरना प्रदर्शन करता रहा है। यहाँ तक कि Pakistan के नेता दूसरे देशों में जब जाते हैं, तब वे कश्मीर के मुद्दे पर भारत को कोसने का एक भी मौका नहीं छोड़ते। बता दें, Pakistan एमओएफए ने दुनिया भर में अपने दूतावासों और उच्चायोगों को तुर्की पर मुख्य ध्यान केंद्रित करते हुए भारत विरोधी प्रचार फैलाने का काम सौंपा है। अधिकारियों ने जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 को निरस्त करने के उपलक्ष्य में 5 August को योम ए इस्तेहसाल यानी कि शोषण का दिन नाम दिया है। अनुच्छेद 370 के निरस्त होने के बाद आतंकवाद और राजनीतिक लाभ के लिए आतंक का इस्तेमाल करने वाले एजेंडे को करारा झटका लगा है। निवेश, पर्यटन और शिक्षा को भी बढ़ावा मिला है, जिससे कश्मीर के साथ साथ जम्मू के समग्र विकास में मदद मिली है। हालाँकि अंतर्राष्ट्रीय ध्यान न मिलने के बावजूद Pakistan अब भी इस मुद्दे पर वैश्विक मंच पर भारत की नकारात्मक छवि बनाना जारी रखता है। बता दें, यासीन मलिक के नेतृत्व वाला आतंकवादी समूह जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट भी 5 August को वहां एक तथाकथित विरोध प्रदर्शन का आयोजन कर रहा है। इस बीच टूलकिट में ये भी निर्देश दिया गया है कि सोशल मीडिया पर गलत सूचना अभियान कैसे चलाया जाए, Instagram और एक्स का इस्तेमाल भारत विरोधी प्रोपगेंडा फैलाने के लिए कैसे किया जाए। इसके लिए कई तरह के हैशटैग्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिनका उपयोग नापाक भारत विरोधी तत्व सोशल मीडिया पर भारत की खराब तस्वीर करने के लिए योजना बना रहे हैं। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अन्य खबरों के लिए जुड़े रहिए द न्यूज़ 15 के साथ।